हेलो गाईज बड़सो पुराना मंदिल भूमने आ गया है हम सारों दोस्त मिलकर देख सकते हैं कितना मंदिल का लूख है चलिए आप लोग अंदर गुसके दिखाते हैं आप लोग इस वीडियो में बने रहे हैं पुराना मंदिल को दिखाते हैं जा रहे हैं अभी दर्सन करन के लिए देख सकते हैं यह देखिए कितना खतरनाक सा सीन है पीलर देखिए निसमें कितना है परनाम कि यह और अंदर चल परें देख सकते हैं यहां का पीलर लगता है सब पत्थल का बनाया गया है इसमें देख सकते हैं मूर्ति है वाँ अंदर देखे इसके अंदर कितने मूर्ति है यह देखे अब आए अब अब फरनाम और नम करके और यहां से निकलेंगे असे बादर ले लेते हैं देख सकते हैं पनम नम किये और वहां से चल दिए पूरे खंडर को घूमने के लिए बर्सु पुराना राजा महाराजा का यह घर हुआ करता था आज वैसा ही पुरा हुआ है टूटा फूटा देख सकते हैं पर सुपुराना टूट फूट हुआ है यह देखिए आप लोग मंदिल का नजारा देखें कितना खुबसूरत हैं हमको तो बहुत अच्छा लगा यह देखिए और लड़के भी आ रहे हैं यह देखिए मंदिल पहले आप लोग देखिए कितना कतनाक है चलिए अब आगे ख्योर ले जा रहे हैं यह देखिए च्छा टूटा हुआ है हमको समल के जाना पड़ेगा नए तो कहीं टूटर गया तो हम भी चल जाएंगी यह देखिए यह ज देख सकते हैं घर चलिए हम इस सिपाई के घर उपर रहने वाले उपर चाहर रहे हैं यहाँ पर सिपाई गार्ड का नोक्री करते थे यहां से देखिए चारों दिसाएं दिख रही है क्या होगा नहीं होगा सारा चीज़ पता चल जाता है यहां से आउटसाइड की देखिए बाहर का नजरा देखिए यहां जो तोटा फुटा जो घर लखा देगा वह यह भी था तोट फुट गया बहुत सारा पुराना हो गया न इसलिए देख सकते हैं चलिए अभी तो कुछ नहीं अभी आगे के चीज़ देखने के लिए तो बाती है चलिए आप लोगों फिर दिखाते हैं यह देखिए देखिए बाँ मंदिल तो बहुत अच्छा लगा पीलर इसमें बहुत सारा पीलर या हुआ है बहुत सारा पिलर दिया देख सेटे टूटा प्ठा ओ यह क्या है ओ यह पानी एब्जॉर करने बाला साइथ है उच्छी घरा हुआ इसमें पाइप भी लगा हुआ है साइथ इसमें पानी राता है और नीचे जाता है देख सकते हैं यह टूटा-फुटा इटार यह लखा दे रहा है इस जो घर लखाड दे रहा है नेम पोद दिखार का घर आ है देख सकते हैं अंदर का कितना अच्छा दीकाँ अभी तक कुछ नहें वा क्योंकि पत्थलका बना हुआ हूए है जो प्त्थल का बना हूआ है के यह देखिए पता एक काट इन के से क्या है इंको पता ने चला यह रतीने डिजन पता चल रहा लगता नहीं है कि अलग से दिखा यह दिया यह देखिए गृण और रेड है जो यह सारा पथली है यह बर्सु पुराना यह कुझी देखिए जो कबजा हुआ करता था यह देख रहा है हुए भी पथल का है, पुरा सारा चीजी इसमें पथल का लगाया गया है यह देखिये आप लोग देखी सकते हैं यह पुरा पथल का था है यहां घूने आया बरसो पुरा न या गहर है राजा-्माराजा का हुआ करता है छली याँ दिखाते हैं यह तोटा-फूटा है देखसके हैं यहा तोटा-फूट गया चहत ढगए साइट देखसके आग के मत जाओ नभा त्राइ करते हैं उसमें पीलर देखो ना कितना हुआ पीलर का नकसा भी कतना दिया हुआ है इस पर जाके दर ट्राय करते हैं डर भी लग रहा है इस पर यहां से देखिए इस लिट कतना दर कतना कि यह बखरी के तरफ परता है यह बहुत पुराना मंदिल है यह देख सकते हैं पीलर पीलर के हर एक आगे एक मुर्ति बनाया गया है पीलर के उपर देखिए मुर्ति बनाया गया है कितना बारिकी से बनाया गया है समझ नहीं सकते हैं वो सारा जो दिख रहा है उस पत्थल का है वो सारा पत्थल का है देखिए कितना बड़ा है देख सकते हैं देखिए यह जो भी है थानु पत्थल का था ये टूटा-फूटा घर है देख सकते हैं तूट गया है बर्सो पुराना हो गया है बर्सो पुराना है हाजारों एक दूस्वा बर्स पुराना यहां घर है यह देखिए टूटा फूटा है घर तूट फूट गया साल जंगल बहुत सारा हो गया इसा यह देख सारे लड़के लोग है वह घर तो जो दिख रहा था देखी लिए यहां का सब सारा चीजे देखे लिए अब उस पार के चलते हैं यह सीरी था उपर चहरने का देखी एक साइड में बनाया गया था जहां से चल रहे थे वहां भी सेड़ सीड़ी था यह देखिए अब दूसरी सेड़ आ गये हैं यहां पर देखिए कितना खतनाक आप लोग भी घुमने आईएगा तो आप लोगों को भी बहुत मजाएं यह देखो मंदिल है मंदिल के आगें जो मुर्ती है वह कितने खतनाक लगाया गया है कितना खतनाक दिख रहा है वह भाई साला पत्थर का है सारा सारा मुर्ती पत्थर का है यह देखिए और रही है सेट सेट गुआं भी है वहाँ पर एक कुवा भी देख करते है यह तोद गया यह देखे यह जो चटाओ दिख रहा है हरे घर में जो लगा ही साराक-सारा पत्थल का ही कि अधिल देखिए यहां से कितना सा चानाज पिलर देख रहा है यह जो मंदिल के साइड में एक घर था हुआ ही का सी ओसलिए यह देखिए अब नीचे काय आफ ह्वोटेज कि देख सकते हैं पीलर देखे कितना इसलिक तो सिर्फ पथल काय बना ये सेसीमेट वालू का होगा कि देख שकते हैं । अब पूरा अप लोगों तो दिखाई दीए हैं । जा रहा है अब अगले दिन आए गे तो फिर आप लोगों को फिर दूसरा नहाष्व देखने की मिलगा, यहाँ गेट देख सकते हैं किस परकार का बनाया गया, इसमें सायत बहुत बारा है, इसमें हाथी भी अट सकता है, हाथी भी इस पर से उस पर जाता होगा, देख सकते हैं, वहाँ से चल दियें और फिर कभी आएंगे, तो आप लोगों को फिर कभी दिखाएंगे धन्यवाल और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा